नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका पाइथन ट्यूटोरियल के फंक्शन सीरीज में। हम अभी फंक्शंस कर रहे थे और आज का जो टॉपिक होगा वो होगा Parameters and Arguments. क्या है Parameters and Arguments? उससे पहले ज़रा हम थोड़ा सा रिवाइज कर लेंगे कि अब तक हमने फंक्शंस को डिफाइन करने के लिए हम यूज़ करते हैं डेफ और उसके बाद Function नेम और उसके बाद हम जो यहाँ पे वैल्यू एंटर करते हैं उसको कहते हैं Parameters. Parameters ये कितने भी हो सकते हैं, ये कोई फिक्स्ड नहीं होता। जितने आपके प्रोग्राम को रिक्वायरमेंट होगा उतने आप Parameters यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। और उसके बाद एक कोलन आएगा और कोलन के बाद हम 4 स्पेसेस होने चाहिए। 4 स्पेसेस के बाद इसको बोलते हैं इंडेंटेशन। 1 2 3 4। 4 स्पेसेस के बाद जो भी कोड लिखे जाएंगे वो इस फंक्शन के कोड होंगे। से फॉर एग्जांपल अभी मैं वैसे ले रहा कोड कोड कोड, तो ये सारे तीनों कोड जो है वो इस फंक्शन के कोड है। जब भी हम इस फंक्शन को, कौन से फंक्शन को, फंक्शन अंडरस्कोर नेम, इस फंक्शन को कॉल करेंगे तो ये तीनों कोड रन होंगे और उसके बाद ये एक वैल्यू रिटर्न करेगा। वैल्यू किसे रिटर्न करेगा? फंक्शन जब कॉल करेंगे उस फंक्शन को वापस वैल्यू रिटर्न करेगा। और जैसा कि हमने आपको बताया था कि रिटर्न एक फंक्शन कोड ब्लॉक का आखिरी स्टेटमेंट होता है। रिटर्न लिखने के बाद कोई कोड नहीं लिखा जाता है, उसके ऊपर ही लिखा जाएगा जितने भी कोड लिखे जाएंगे। और अगर रिटर्न के बाद लिखते हैं तो वो कोड इस फंक्शन के अंदर रन नहीं होगा। और रिटर्न के बाद हम बाहर आएंगे, बाहर आने के लिए बैक स्पेस, बैक स्पेस के बाद हम फंक्शन कॉल करते हैं। फंक्शन कॉल कैसे करते हैं? Function नेम, जो भी फंक्शन नेम होगा, यहाँ पे मैंने फंक्शन अंडरस्कोर नेम रखा है, आप जो भी फंक्शन नेम रखेंगे वो नाम आएगा। और उसके बाद पैरेंथेसिस ब्रैकेट, और उसके बाद जो भी आपने पैरामीटर्स दिया, दो पैरामीटर्स हमने अगर लिया हुआ है, सपोज फॉर एग्जांपल पैरामीटर 1, पैरामीटर 2, तो उनके वैल्यू हम यहाँ कॉल करते टाइम उसको पास करेंगे। इसको कहते हैं Arguments. आर्ग्यूमेंट 1 आर्ग्यूमेंट 2। तो ये आर्ग्यूमेंट 1 पास होगा पैरामीटर 1 में और ये आर्ग्यूमेंट 2 पास होगा पैरामीटर 2 में। और फिर जो कोड लिखा होगा, जो भी हमने उसको इंस्ट्रक्शन लिखेंगे कि क्या करना है इन दोनों पैरामीटर्स के साथ, इन दोनों वैल्यूज के साथ, तो वो करने के बाद ये Function इसे रिटर्न करेगा। रिटर्न करके वापस इस Function को रिजल्ट देगा। और उस रिजल्ट को अगर डिस्प्ले करना है तो हम एक तरीका क्या है कि इसमें प्रिंट हम दे देंगे तो इसको रिजल्ट को वो डिस्प्ले करेगा। या दूसरा तरीका ये भी हमने बताया था कि इस Function को हम एक वेरिएबल में स्टोर कर लेंगे। कोई भी वेरिएबल ले लेते हैं, वेरिएबल नेम वेरिएबल ले लेते हैं और वेरिएबल पे अब जो भी वैल्यू रिटर्न होगा इस Function से, जो भी वैल्यू रिटर्न होगा वो इस वेरिएबल में स्टोर हो जाएगा। और इसको डिस्प्ले करने के लिए हम इसके बाद लिख सकते हैं प्रिंट वेरिएबल अंडरस्कोर नेम। अब इसको यहाँ पे एक बात है आर्ग्यूमेंट और पैरामीटर्स की, मैं ये बता दूं कि इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। कई बार पैरामीटर्स को आर्ग्यूमेंट कहा जाता है, आर्ग्यूमेंट को पैरामीटर्स कहा जाता है, वो अपनी अपनी चॉइस है, पर इससे कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। इसलिए आप ये समझ लो कि आर्ग्यूमेंट, इसको भी कई बार आर्ग्यूमेंट कहा जाता है, डजेंट मैटर, कोई प्रॉब्लम नहीं। आर्ग्यूमेंट जो भी बोलने में खुशी होती है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब ये स्ट्रक्चर हो गया एक Function का। अगर हम इसको कमेंट आउट कर देते और एक Function लिख लेते हैं, for example sum of 3 numbers, 3 number है उसके हम सम करने हमने, ठीक है। इस कोड को मैं नीचे कर देता हूँ और यहाँ पे मैं आपको Function हम लिखते हैं डेफ स्टार्ट करेंगे sum underscore of 3, sum underscore of underscore 3। तो Function नेम जैसे कि मैंने बताया था ऑल स्मॉल लेटर्स में होगा, अंडरस्कोर आप यूज कर सकते हैं ताकि ये अच्छी तरह से विजिबल हो, और जितना डिस्क्रिप्टिव नाम होगा वो उतना ही आसान होगा आपके लिए भी, आपके साथ काम कर रहे प्रोजेक्ट में काम कर रहे और प्रोग्रामर्स के लिए, तो डिस्क्रिप्टिव रखना है। उसके बाद आएगा पेरेंथेसिस और पैरामीटर, क्योंकि हम 3 नंबर के सम कर रहे हैं तो पैरामीटर 3 हो गए, num1 num2, num3, तीन पैरामीटर हम लेते हैं, तीन नंबर लेते हैं और उसके बाद कोलन आ जाएगा। एग्जैक्टली आप देख रहे हैं यही लाइन है। चलो बिल्कुल सेम रखने के लिए या तो हम दो नंबर का सम कर लेते हैं। चलो आप देख रहे हो, हाँ रहने दो, इसको 3 कर देते हैं। पैरामीटर्स कितने भी हो सकते हैं जितने आपके रिक्वायरमेंट हो सॉफ्टवेयर को। सो नंबर सम ऑफ 3, तो बिल्कुल यही हो गया पहला लाइन। अब दूसरा कोड्स, कोड्स आएंगे, कोड्स हम लिखते हैं, 4 स्पेसेस आएंगे और स्पेसेस के बाद हम यहाँ पे सम करेंगे तो सिंपल है, सम नम, इसको एक नम 1, ठीक है, प्लस नम 2 प्लस नम 3। तो इसे हमने इसको सेव कर लेते हैं हम रिजल्ट के अंदर, रिजल्ट। तो ये तीनों यहाँ पहला इंस्ट्रक्शन हमने दिया कि आपको जो पैरामीटर, जो Arguments आएंगे, तीन नंबर आएंगे, उन तीनों को आपने प्लस करना है और करके रिजल्ट एक वेरिएबल है उसके अंदर आपको स्टोर करना है उसको, ठीक है। फिर हम इसको रिटर्न करेंगे, रिटर्न करेंगे क्योंकि हमें इतना ही करना था और कोड की ज़रूरत नहीं है, सिंगल लाइन कोड ही चाहिए इसमें, तो और कोड्स की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब हम इसको रिटर्न करेंगे। रिटर्न क्या होगा, रिजल्ट होगा ऑब्वियसली, क्योंकि जो रिजल्ट है वही हमें चाहिए, और रिटर्न रिजल्ट, ठीक है। यहाँ पे मैं फॉर्मेट एफ स्ट्रिंग यूज़ कर लेता हूँ फॉर्मेट का, जो मैं पहले बता चुका हूँ। और अगर फिर भी किसी को String formatting में कोई भी डाउट है तो आपको डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप उस वीडियो को देखिए, String formatting के बारे में सारा एक्सप्लेनेशन है उसमें। तो मैं यूज़ करूंगा F और सिंगल कोट या डबल कोट कोई भी यूज़ कर सकते हैं। सिंगल कोट यूज़ कर रहा हूँ, F the sum, इसको अभी हटा देता हूँ, the sum of, पहला पैरामीटर लूंगा मैं, सम ऑफ num1, मुझे नहीं पता क्या है आएगा नंबर, num1 जो भी आएगा वो डिस्प्ले होगा। The sum of, अगर पहला आर्ग्यूमेंट आप पास करते हो 3, तो सम ऑफ वो यहाँ 3 आ जाएगा। फिर दूसरा आएगा sum of num2 and num3 is, और फाइनली आएगा रिजल्ट। ठीक है, और इसको हम एफ स्ट्रिंग का कोड क्लोज करेंगे, इसे हम क्लोज करेंगे, राइट। ये हो गया the sum of num1, num2 and num3 is result, जो भी आएगा। अब हमें इसे कॉल करना है। जैसे कि मैंने आपको एक स्ट्रक्चर दिखाया था, पहले आएगा Function, उसमें पैरामीटर्स, फिर कोड आएगा जो भी उसको प्रोसेस करने के लिए कोड चाहिए, और फिर रिटर्न, क्या रिटर्न करना है वो लिखना है हमने, और हमने यहाँ पे लिखा है रिजल्ट एफ स्ट्रिंग यूज करके, और ये एक वेरिएबल में स्टोर करेंगे हम अब। तो यहाँ पे पहले स्टोर कर लेते हैं वैल्यू, वेरिएबल नया लेते हैं, वैल्यू इक्वल टू Function को हम Function को स्टोर करेंगे, और Function कॉल करना है यहीं से हमें, तो 3 नंबर हमें डालना होगा, सपोज 4, 6, 3, हमने तीनों नंबर दे दिया। अब हमने वैल्यू को प्रिंट करना है, डिस्प्ले करना है स्क्रीन में, तो प्रिंट यूज करेंगे। प्रिंट Function इनबिल्ट Function है, प्रिंट वैल्यू। ठीक है, अब हम इसे रन करेंगे। ठीक है, तो क्या आ रहा है, the sum of num1, num1 क्या था, 4, 4 यहाँ पास हुआ, यहाँ और यहाँ भी पास हुआ 4, नम फिर आया कॉमा num2 comma 6 दूसरा नंबर, और फिर आया and num3 and 3 is result. इसको यहाँ पे प्लस किया गया, 4 + 6 + 3 13, ये स्टोर हुआ था रिजल्ट में, is result, तो रिजल्ट में रिजल्ट is 13, तो 13 इसने डिस्प्ले किया। तो ये था एक छोटा सा रिवीजन Function का। अब हम जो बात कर रहे थे पैरामीटर्स एंड Arguments में, अब आगे आप मेरे ख्याल से पैरामीटर्स और Arguments समझ गए होंगे। ये पैरामीटर्स है और ये Arguments है। अब इससे आगे हम ये देखेंगे कि Arguments जो है या parameters positional and कीवर्ड Arguments. ठीक है, पोजिशनल एंड कीवर्ड आर्ग्यूमेंट क्या है? पोजिशनल आर्ग्यूमेंट है, जैसे हम 4 हमने आर्ग्यूमेंट पास किया तो 4 को कहाँ जाना है, num1 में जाना है। ये ऑटोमेटिक मैपिंग है बाय डिफॉल्ट। ऑटोमेटिक ये num1 में जाएगा, num2 में नहीं जाएगा, num1 में ही जाएगा। और 6 जो है, जो सेकंड में हम लिख रहे हैं, सेकंड आर्ग्यूमेंट लिख रहे हैं, वो num2 में ही जाएगा, num3 या num1 में नहीं जाएगा। और थर्ड आर्ग्यूमेंट जो है 3, वो ऑटोमेटिकली num3 argument में पास होगा। तो ये इसे कहते हैं पोजिशनल, इसका पोजीशन ऑलरेडी डिफाइंड है, ये पोजिशनल हो गया। ऑलराइट, तो इसमें अगर चलो इसको भी हम कमेंट आउट करते हैं। ठीक है, सारा एक कमेंट में ले लिया, तो ये एग्जीक्यूट नहीं होगा। अब हम करते हैं एक दूसरा Function बनाते हैं, डेफ से फॉर एग्जांपल हम यूज करते हैं सपोज वोटर्स, और दो पैरामीटर होंगे, नेम एंड एज। ठीक है, नेम एंड एज दो पैरामीटर, और उसके बाद कोलन आएगा और फिर हमने क्या करना है, हमने चलो प्रिंट करते हैं, सिंपल प्रिंट नेम, मतलब डिस्प्ले करेंगे, बस नाम जो भी आएगा उसको डिस्प्ले करना है और कुछ नहीं करना। एज जो भी आएगा उसको भी डिस्प्ले करना है, एज, ठीक है, और कुछ भी नहीं करना, और बस प्रिंट कर रहे हैं हम, इसमें डिस्प्ले कर रहे हैं, तो कोई रिटर्न वैल्यू की ज़रूरत नहीं है इसमें। ठीक है, और फिर Function को कॉल करते हैं, वोटर्स नेम विंसी और एज 1। ठीक है, तो एज क्योंकि इंट है, इंटीजर है, इसमें कोट्स नहीं आएगा। विंसी क्योंकि स्ट्रिंग है और इसमें इसीलिए सिंगल या डबल कोट्स भी यूज कर सकते हैं, दोनों वैलिड है, डबल कोट्स भी चलेगा, सिंगल कोट्स भी चलेगा। तो हमने इसको कॉल किया और डिस्प्ले करने के लिए क्या चाहिए हमें, इसको प्रिंट।
print, right. अब इसे रन करते हैं हम, और रन करते हैं तो हमने सिर्फ डिस्प्ले करना था, तो प्रिंट क्या आया, विंसी 1, और रिटर्न क्या कर रहे हैं, नन, क्योंकि रिटर्न हमने कुछ डाला ही नहीं है, तो रिटर्न ये फंक्शन कुछ भी नहीं कर रहा, नन रिटर्न कर रहा है, हमने सिर्फ डिस्प्ले कराना था। ऑलराइट, तो अब जैसे कि ये विंसी जो आर्ग्यूमेंट है वो जाएगा नेम में, क्योंकि ये पोजिशनल आर्ग्यूमेंट है। 1 जो है वो जाएगा एज में, ठीक है। अगर हम इसे रिवर्स कर देते हैं, राइट, रिवर्स करके प्रिंट करेंगे तो क्या डिस्प्ले होगा, ये 1 कहाँ जाएगा अब, एज में नहीं, ये जाएगा नेम में, राइट, क्योंकि position first to first mapping होता है पोजिशनल Arguments में। सेकंड एज में चला जाएगा विंसी। तो अब ये रिवर्स हो गया, पहले 1 डिस्प्ले होता है और फिर विंसी डिस्प्ले होता है, राइट। तो क्योंकि नन आ रहा है हम रिटर्न कर सकते हैं। चलो एक इसे हटा देते हैं, एक एफ स्ट्रिंग ले लेते हैं, रिटर्न एफ स्ट्रिंग और your name is, और आपको पता है name, and your age is age, correct. ये दोनों वेरिएबल हम यहाँ पे डाल देंगे। तो अब रिटर्न कर रहा है। अब हम देखेंगे ये जो नन आ रहा था ये नहीं आएगा, लेकिन ये जो है ऑर्डर उल्टा, नेम is 1 और एज is Vincy, ये उल्टा क्यों आ रहा है आप समझ चुके होंगे, क्योंकि ये पोजिशनल Parameters है और हमने पोजीशन गलत लिखा हुआ है। और जैसे ही फर्स्ट टू फर्स्ट मैपिंग होगा, second to second, third to third mapping होगा, तो हमें इस बात का ध्यान रखना है पोजिशनल Arguments को इन प्रॉपर ऑर्डर ही लिखना है, राइट। अब ठीक है, your name is Vincy and your age is 5 1, okay. अब से फॉर एग्जांपल, चलो इससे हम रिवर्स ही रखते हैं और हम एक रिवर्स में क्या प्रॉब्लम हो सकता है वो बताते हैं। सपोज हमें फाइंड करना है कि आप बिलो 18 इयर्स के जितने भी हैं वो कितने साल बाद वोट कर पाएंगे। ठीक है, एक छोटा सा प्रोग्राम है। तो हम ये करेंगे वोटर्स, चलो फंक्शन नेम थोड़ा सा डिस्क्रिप्टिव कर देते हैं, future underscore voters, future voters, your name is then your name is name, ठीक है, and you will vote after, ठीक है, एज, क्योंकि अंडर 18 आएंगे सारे, यहाँ जितने भी एंटर होगा अंडर 18 होगा, तो कितने साल बाद वोट करना है, तो हम कैसे निकालेंगे, 18 माइनस एज, राइट, 18 माइनस, थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ फिर स्क्रीन में आ जाए पूरा, राइट, तो 18 माइनस एज, ठीक है। अब हम इसको रन करते हैं और ये एरर आ गया, मुबारक हो। ये एरर आपने देखना है, यहाँ पे नेम एरर, ये लाइन देखना है आपने। एरर क्या बता रहे हैं, error type is name error, और नेम एरर क्या बता रहे हैं, name voters is not defined. Okay, पहले तो हमने फंक्शन कॉल गलत किया, फंक्शन नेम हमने चेंज किया लेकिन कॉल करने के टाइम हमने उससे नहीं किया, तो वो सेम होगा, फंक्शन नेम हमने ये करना है, ठीक है। ओके, अब दोबारा से रन करते हैं। दूसरा एरर ये क्या है, चलिए देखते हैं। फिर हम आएंगे एरर, टाइप एरर, एरर ये लाइन ही आपने देखना है, टाइप एरर। टाइप एरर क्या बता रहे हैं कि लाइन बता रहे लाइन नंबर 4, लाइन नंबर 4 ये है, लाइन नंबर 4, यहाँ पे एरर दिखा रहा है आपको लाइन नंबर 4 में। और एरर क्या है, your name is name and you will vote after 18 minus age. फिर दिखा रहे error type, type error, unsupported operand type types for this, क्या int and str means string, int means integer। यहाँ पे क्या कर रहे हैं, क्योंकि हमने पोजीशन गलत लिखा, पोजिशनल Arguments के पोजीशन गलत लिखा, नेम जहां होना चाहिए था वहां हमने एज लिखा, जहां एज होना चाहिए था हमने वहां पे नेम लिखा है। तो ये क्या हो रहा है यहाँ पे, एज, ये तो एज ले लिया विंसी, ठीक है, नेम ले लिया 1, 1 यहाँ आ गया और एज यहाँ आ गया, एज क्या है विंसी, विंसी यहाँ आ गया। फिर ये क्या करने की कोशिश कर रहा है, 18 माइनस विंसी, ये पॉसिबल नहीं है, इंटीजर स्ट्रिंग को माइनस नहीं कर सकता। वही ये एरर बता रहा है आपको कि इंट एंड स्ट्रिंग, ठीक है, टाइप एरर अनसपोर्टेड ऑपरेंड। अब हम क्या करना है, हमने इसका ऑर्डर ठीक करना है। तो विंसी पहले नेम लिखेंगे, फिर कॉमा, फिर दूसरा आर्ग्यूमेंट होगा एज 2 इयर्स डाल दिया, कोई बात नहीं। अब हम इसे रन करते हैं दोबारा, रन। अब ये करेक्टली रन हो रहा है। यहाँ पे बता रहे your name is Vincy and you will vote after 16। आप चाहो तो यहाँ पे ईयर्स लिख दो, ठीक है, और दोबारा रन कर लो। एज, चलो एज चेंज कर देते हैं, 5, रन करते हैं तो your name is Vincy and you will vote after 13 years। तो अब मुझे लगता है आपको क्लियर हो गया कि अगर पोजिशनल Arguments के पोजीशन को ध्यान से हमने नहीं लिखा तो क्या प्रॉब्लम आ सकती है। तो ये एक एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको बताया था कि पोजिशनल Arguments को हमेशा ही सही ऑर्डर में लिखना है, ठीक है। चलो अब आते हैं हम दूसरे पार्ट में, कीवर्ड Arguments. कीवर्ड Arguments क्या है, उससे पहले मैं एक चीज और आपको बता देता हूँ, डिफॉल्ट, ठीक है। ये Default Arguments क्या है? सपोज इस प्रोग्राम में ही हम एज वैल्यू एंटर करते नहीं, ठीक है, हम सिर्फ नेम वैल्यू एंटर करते हैं तो क्या होगा? रन करते हैं और ये एरर आ गया। एरर क्या है हम चेक करेंगे फिर से। ये आ गया लाइन नंबर 6। लाइन नंबर 6 कौन सा है? यहाँ पे एरर बता रहा है, ठीक है, बिल्कुल सही है। यहाँ पे हमने एज नहीं डाला तो एरर दिखा रहा है। और एरर क्या है? टाइप एरर, वो फ्यूचर अंडरस्कोर वोटर, ये फंक्शन नेम है, missing one required positional argument age. ये बता रहा है एक आर्ग्यूमेंट जो एज है वो आर्ग्यूमेंट मिसिंग है, उसका वैल्यू हमने डाला नहीं। बिल्कुल सही, समझ आ गया होगा आपको ये एरर। एरर समझना बहुत ज़रूरी होता है प्रोग्राम को डिबग करने के लिए। कोई भी प्रोग्राम में प्रॉब्लम आता है तो आपको एरर समझना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो सपोज हमें ऐसा करना है कि अगर एज ना डाले तो कोई एक डिफॉल्ट एज ले लेना है, डालते हैं तो फिर ये होता है। सपोज फॉर एग्जांपल हम डाल देते एज is 0। ये डिफॉल्ट है कि अगर एंटर नहीं करते आप कॉल करने के टाइम तो ये ऑटोमेटिकली प्रोग्राम उसके एज को 0 मान लेगा। ठीक है, तो अब रन करते हैं तो अब कोई एरर नहीं आ रहा यहाँ पे, हालांकि हमने एक आर्ग्यूमेंट नहीं लिखा है, बट क्योंकि हमने डिफॉल्ट वैल्यू दे रखा है तो वो उस वैल्यू को ले लेगा और उस वैल्यू को लेके आपको दिखा देगा कि your name is Vincy and you will vote after 18 years। और अगर हम डाल देते तो क्या होगा, तो ये जो डिफॉल्ट वैल्यू है उसको ओवरराइट कर देगा। रन करते हैं, you will vote after 12 years, means 18 minus 6, 12 years के बाद आप वोट कर सकते हो। ऑलराइट, तो ये हो गया डिफॉल्ट कीवर्ड। अब आ जाते हैं हम डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट, और अब हम आ जाते हैं कीवर्ड आर्ग्यूमेंट में। कीवर्ड आर्ग्यूमेंट भी डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट से काफी सिमिलर है। कीवर्ड आर्ग्यूमेंट में क्या करेंगे हम इसे मेंशन करेंगे, name is equal to Vincy, age is equal to 6। ठीक है, सब कुछ सेम है, 6 मैं चेंज कर देता हूँ 5, रन कर देता हूँ, सब कुछ सेम है। 13 इयर्स के बाद आप वोट कर सकते हो, 18 माइनस 5 13। ठीक है, अब हम इसे रिवर्स करते हैं, age is equal to 7, ठीक है, कॉमा रन। अब भी ऑर्डर चेंज नहीं हुआ, रिजल्ट बिल्कुल सही आ रहा है। Your name is Vincy and you will vote after 11 years, that is 18 minus 7, 11 years। यहाँ क्या हो रहा है, पोजिशनल आर्ग्यूमेंट से डिफरेंट है कीवर्ड आर्ग्यूमेंट। कीवर्ड आर्ग्यूमेंट का आप ऑर्डर चेंज कर सकते हैं, डजेंट मैटर, क्योंकि आपने उसका कीवर्ड असाइन कर रखा है। कीवर्ड से वो मैपिंग होगा, नेम नेम से मैपिंग होगा, एज एज से मैपिंग होगा, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। ऑलराइट, अब ये हो गया आपका कीवर्ड आर्ग्यूमेंट। कीवर्ड आर्ग्यूमेंट में एक और चीज बता देता हूँ, suppose name is equal to इति, स्पेस नहीं देना, कॉमा, एज हम लिखते नहीं, ठीक है, एज is 8, ठीक है। और सेम मैपिंग है, नेम नेम पहला दे दिया हमने और दूसरा एज एज है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब इसको रन करते हैं। यहाँ आपको याद रखना है कि क्या एरर आ रहा है आपको लाइन नंबर 8 में, जो कि यहाँ आ रहा है। यहाँ क्या हुआ, हमने पहले आप एरर को पढ़िए, ये बहुत ज़रूरी है, सिंटैक्स एरर। और एरर क्या है, positional argument follows keyword argument. Positional argument क्या है, 8 is a positional argument, ठीक है, एज एज से होगा। और कीवर्ड आर्ग्यूमेंट क्या है, name equal to it is keyword argument. Keyword argument के बाद पोजिशनल आर्ग्यूमेंट आ रहा है, वो अलाउड नहीं है। अगर आप पहला आर्ग्यूमेंट कीवर्ड आर्ग्यूमेंट लिख रहे हैं तो उसके बाद आपको हर आर्ग्यूमेंट कीवर्ड आर्ग्यूमेंट ही लिखना है। ऑलराइट। और इसका रिवर्स, अगर आप पोजिशनल आर्ग्यूमेंट से स्टार्ट कर रहे हैं और उसके बाद कीवर्ड आर्ग्यूमेंट आप डाल रहे हैं तो क्या होता है, तो कोई एरर नहीं आएगा, ये अलाउड है। आप स्टार्ट कर सकते हैं पोजिशनल आर्ग्यूमेंट से, उसके बाद आप कीवर्ड आर्ग्यूमेंट डाल सकते हैं। लेकिन आप स्टार्ट अगर कीवर्ड आर्ग्यूमेंट से करते हैं तो आपको उसके बाद के सारे आर्ग्यूमेंट्स भी कीवर्ड आर्ग्यूमेंट ही डालने होंगे। तो ये है, मुझे लगता है कि ये आपको समझ आ गया होगा, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। आप और इसमें क्या कर सकते हैं, चलो इसमें हम सपोज आपको मल्टीपल Arguments पास करने हैं, एक से ज़्यादा, या फिर आपको पता नहीं कितने आर्ग्यूमेंट आएंगे प्रोग्राम में, आपको पता ही नहीं है, तो उस वहाँ पे आपको क्या करना है, तो इसके लिए एक और चीज़ ऐड कर लेते हैं हम इसमें, args and kwargs, ठीक है। args के सामने सिंगल स्टार होगा और kwargs के सामने डबल स्टार होगा, राइट। और इस प्रोग्राम को भी मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। किसी को ये प्रोग्राम फाइल चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट करना, मैं आप अपनी ईमेल आईडी भेज देना, मैं आपको ईमेल कर दूंगा।
आर्गुमेंट फाइल नेम है argument.py। आप फाइल नेम ज़रूर लिखिएगा, अगर ये कोड चाहिए तो आपको मैं मेल कर दूंगा। तो यहाँ पे हम करते हैं एक नया function define def student info। Student info में मैं करता हूँ स्टार अर्ग्स और स्टार स्टार क्वार्क्स, राइट, ठीक है। तो और उसके बाद कोलन आएगा। That means इसका मतलब क्या हो रहा है कि ये दोनों हम कीवर्ड, हम Arguments या पैरामीटर्स, ये हमें पता नहीं कि कितने Arguments या कितने पैरामीटर्स हम इसके अंदर पास करेंगे। तो इस केस में हमें ये यूज करना है और स्टार अर्ग्स मीन्स ये होगा these are positional arguments और star star kwargs means these are keyword arguments. ये डिफरेंस है और ये ज़रूरी नहीं है कि अर्ग्स क्वार्क्स ही लिखना है, आप कुछ भी लिख सकते हैं। सब्जेक्ट्स और स्टूडेंट्स ये भी लिख सकते हैं, बट बेटर ये होगा कि आप डिफ़ॉल्ट जो है उसी पे रहे, ताकि डिफ़ॉल्ट से, जैसा मैंने पहले बताया, और भी प्रोग्रामर्स आपके प्रोजेक्ट में काम कर रहे होंगे तो उनको भी समझने में आसानी रहेगी। चलो ठीक है, तो हमने सिर्फ यहाँ पे प्रिंट करना है, प्रिंट अर्ग्स और प्रिंट क्वार्क्स, ऑलराइट। ये हमने ये दो चीज़ें प्रिंट करनी है, डिस्प्ले करना है। और अब हम Function से बाहर आते हैं और बाहर आके इस Function को कॉल करते हैं, student underscore info जो हमारा Function है, और उसको कॉल करते टाइम हमें आर्गुमेंट पास करना है। तो पहले पोजिशनल आर्गुमेंट पास करते हैं अर्ग्स के लिए। अर्ग्स हो गया पोजिशनल आर्गुमेंट, और स्टार का मतलब हमें पता नहीं कितने Arguments से हम ले लेते हैं एक मैथ, दूसरा ले लेते हैं फिजिक्स और एक ले लेते हैं केमिस्ट्री। ठीक है, तो तीन हमने पोजिशनल आर्गुमेंट ले लिए। अब क्वार्क्स के लिए kwargs star star kwargs, kwargs के लिए हम लेंगे जो कि कीवर्ड आर्गुमेंट है। कीवर्ड आर्गुमेंट के लिए लेंगे हम सपोज ले लेते हैं नेम इक्वल टू जूही, और एज इक्वल टू 21। ठीक है, इसको ज़रा सा मैं छोटा कर देता हूँ। ओके, तो ये Arguments हम पास कर रहे हैं इस पे। अब इसको डिस्प्ले करना है तो आपको पता है डिस्प्ले करने के लिए इसके आगे हम प्रिंट लगा सकते हैं या ये पूरे वैल्यू को भी हम स्टोर कर सकते हैं। प्रिंट प्रिंट विद इन ब्रैकेट शुरू किया और ब्रैकेट आखिर में क्लोज करेंगे, ब्रैकेट क्लोज किया, राइट, और छोटा करना पड़ेगा। ऑलराइट, तो ये हमारा पूरा प्रोग्राम हो गया। अब हम इसे रन करते हैं और आप देखोगे कि जो Arguments है उसमें हमने मैथ्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री जो Arguments पास किए हमने अर्ग्स में, ये पोजिशनल आर्ग्यूमेंट है और ये एक टपल के फॉर्म में आएगा। और जिनको टपल के बारे में नहीं पता, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। टपल भी एक डेटा टाइप है, जैसे इंटीजर है, स्ट्रिंग है, फ्लोट है, उसी तरह टपल भी एक डेटा टाइप है और उसके बारे में आपको अगर समझना है तो लिंक आप डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और आप उसको उसके वीडियो, टपल का वीडियो देख सकते हैं। और जो पोजिशनल की Arguments थे, कीवर्ड Arguments थे जो दोनों, वो in the form of dictionary आएगा। डिक्शनरी भी एक डेटा टाइप है और उसके बारे में भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप उसके बारे में भी देख सकते हैं। तो ये in the form of dictionary आपके सामने आ जाएगा। नेम जूही, एज 21 और ये पोजिशनल जो है वो in the form of tuple आएगा। ठीक है, तो आपको टपल और डिक्शनरी का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उसको देख के आप वापस इस सीरीज को कंटिन्यू कर सकते हैं। I hope दोस्तों कि आपको ये समझ आया होगा और कोई भी डाउट हो तो ज़रूर आप मुझे लिखें कमेंट बॉक्स में, मैं ज़रूर रिप्लाई करूंगा, क्योंकि मेरा ऑब्जेक्टिव, ये वीडियो सीरीज़ बनाने का मेरा ऑब्जेक्टिव बहुत क्लियर है। मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि आपको भी पता है कि जो इंस्टीट्यूशंस है वो कितनी मोटी फीस मांगते हैं बच्चों से, और कई ऐसे बच्चे हैं जो इतना हैवी फीस पे नहीं कर पाते, तो उनके लिए, और उनके लिए भी जहाँ अच्छे इंस्टीट्यूट्स नहीं है, वो जाना तो चाहते हैं पर उनकी रिमोट एरियाज है, वहाँ इंस्टीट्यूट अच्छे नहीं है, तो उनके लिए भी मैं ये कंटेंट, ये मटेरियल उनके लिए बना रहा हूँ ताकि वो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग सीख सके, सॉफ्टवेयर डेवलप कर सके और IT field में आगे बढ़ सके, देश का नाम रोशन कर सके, अपने परिवार का नाम रोशन कर सके। इसलिए कोई भी मेरे इस चैनल से जुड़ता है तो उनको मैं एज ए स्टूडेंट he treat करूंगा और उनको प्रॉपर गाइड करता रहूंगा, उनको असाइनमेंट्स भी दूंगा और उनके प्रोग्रेस रिपोर्ट भी बनाऊंगा। मैं जितना हो सके मैं कोशिश करूंगा और सारा इन्फॉर्मेशन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट रखने की रखूंगा। फ्री ऑफ कॉस्ट ही रहेगा, इसमें कोई ये नहीं रहेगा और जो भी क्वेश्चंस आएगा मैं उसको सॉल्व करूंगा। ठीक है दोस्तों, I hope आपको ये अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा तो ज़रूर आप कमेंट करें, लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। और ऐसा कोई भी है जिनको कंप्यूटर सीखने का, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग सीखने का मन है लेकिन वो किसी ना किसी कारण से नहीं कर पा रहे, तो उनको ज़रूर ये वीडियो लिंक शेयर करें, मैं उनको हेल्प करूँगा। और thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks.